हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है how to detox your body. जब हमारी body में टॉक्सिन्स या फिर गंदगियाँ होती हैं तो हमें बीमारियाँ होती हैं, जैसा कि कैंसर, diabetes, बहुत से बीमारियाँ होती हैं। तो हमें अपने body को डिटॉक्स करना है। अगर हम चाहते हैं कि हम हेल्थी रहें तो हम अपने body को डिटॉक्स कैसे कर पाएंगे? क्या आप जो भी खाना खाते हो उसे पचाने में सेम घंटा लगता है? नहीं। फ्रूट को हज़म होने में लगता है तीन घंटे और वेजिटेबल को हज़म होने में लगता है छः घंटे और दाल ये सब चीज़ों को हज़म होने में लगता है अठारह घंटे और गोश्त को हज़म होने में बहत्तर घंटे लगते हैं। क्या आप अपने body को टाइम देते हो कि ये खाना हज़म हो जाए फिर मैं खाऊंगा? लेकिन हम ऐसा नहीं करते। हम सुबह के वक्त अनाज खाते हैं, शाम के वक्त अनाज खाते हैं, बीच में अनाज खाते हैं, अपने body को देते हैं देते हैं, ये हज़म नहीं होते तो इसलिए हमारी body में टॉक्सिन्स पैदा होती हैं, जिसकी वजह से बीमारियां होती हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि अपने body को डिटॉक्स कैसे करें। क्या वो खाना खाएं जो आपकी body में, वो खाना ना खाएं जो आपकी body में टॉक्सिन्स पैदा करता है, वो खाना खाएं जो आपकी body में टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। क्या आप जानते हो कि वो कौन से तरीके हैं जिस जिसको फॉलो करके आप अपनी body को डिटॉक्स कर पाते हो? मैं आप लोगों को वो चीज़ें बताऊंगा जिन्हें करके आप अपनी body को डिटॉक्स करते हो, कर सकते हो। पहला है सोलह घंटे fasting, यानी जब आप दस बजे में अपना ब्रेकफास्ट करते हो तो आपको अपना जो डिनर है वो छः बजे में करना है, जिससे सोलह घंटे का गैप हुआ। इस सोलह घंटे में आपकी body में एक हीलिंग पावर है जो आपकी body में टॉक्सिन्स को निकालता है और इम्यूनिटी पैदा करता है। क्या आपके हाथ में अड्डे, क्या आपका हाथ टूट जाए तो आप डॉक्टर के पास जाकर उसे पट्टी बांधते हो, फिर कुछ दिनों के बाद वो अपने आप जुड़ जाता है। यानी हमारे body में भी एक ऐसा ही हीलिंग पावर है जो आप या फिर सही खाना खाओ, वो खाना खाओ जो आपकी body के लिए बनाए तो आपकी body में कोई बीमारी नहीं होगी। आप अगर सोलह घंटे टाइम दें अपने body को तो वो अच्छे तरीके से आपकी body को हील करेगा। एक चीज़ याद रखें कि हमारे body का जो हीलिंग पावर है वो एक ही टाइम में एक ही काम कर सकता है। तो आप अगर जिस वक्त अनाज खाते हो तो इस पूरे दिन 18 घंटे हीलिंग का काम नहीं कर रहे, डिटॉक्सिफिकेशन का ये करना। तो आपको टाइम देना होगा कि कब खाए कब न हील करे। तो दूसरा है enema. Enema के थ्रू हम कई सालों की गंदगियों को निकाल सकते हैं। जब हमारे body में जब हम खाना खाते हैं तो ये हमारी जो हज़म नहीं होता तो ये हमारी आंतों में जाकर आंतों के दीवारों में चिपक जाते हैं, तो हमारे आंत जो हैं वो गंदा होते हैं। तो अगर हम enema करेंगे तो कई सालों की हम गंदगियों को निकाल सकते हैं। तो तीसरा है सन बेदिंग। सन बेदिंग के थ्रू हम अपने खून को साफ कर सकते हैं, अपने body के सेल को साफ कर सकते हैं, अपने body को एनर्जी दे सकते हैं। सूरज के निकलने के 2 घंटे बाद हमें सन बेदिंग करना है। सन बेदिंग करने से आपकी आंखों की जो रोशनी है वो ज़्यादा होगी। सन बेदिंग के इतने फ़ायदे हैं जितना मैं बयान नहीं कर सकती। ये इतना ज़रूरी है हमारे body के लिए। फिर आता है एक्सरसाइज। आप किसी भी किस्म का एक्सरसाइज कर सकते हो, जैसा कि योगा। आपको जो एक्सरसाइज पसंद है 20 मिनट या फिर 10 मिनट का एक्सरसाइज ज़रूर करें, जिसको करके आपका बॉन्ड स्ट्रोंग होंगे, आप दिन में एनर्जेटिक रहेंगे, आपको किसी चीज़ उठाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये रहा कि आपको इन चीज़ों को ज़रूर फॉलो करना है अगर आप अपने body को डिटॉक्स करना चाहते हो। अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आपको कौन से खाना खाने हैं जिन्हें खाकर आपकी body में डिटॉक्सिफिकेशन का काम जो है वो अच्छे तरीके से होता है। वो खाना ना खाएं जो आपकी body में toxins पैदा करती हैं, यानी गंदगी पैदा करती हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगी जैसा कि डेड फूड। डेड फूड को खाकर आपकी body में toxins पैदा होती हैं। वो कैसे? एक तो है ये हजम नहीं होगी, इससे आपकी body पूरा अपना एनर्जी लगाता है उसे हजम करने में, फिर भी उसमें कोई हम अपने टेस्ट के लिए खाते हैं, 5 मिनट के टेस्ट के लिए हम अपने body में body को पूरा डिस्ट्रॉय करते हैं, जिससे यह फिर हमारी आंतों में जाकर वहाँ चिपक जाता है। हमारी आंतों में छोटी उंगलियों जैसे उबाल होते हैं, वो इन गंदगियों को अपने अंदर सौंप लेते हैं और खून में शामिल करते हैं, जिसकी वजह से बीमारी होती है। बीमारी इस वजह से पैदा होती है। तो आप देख रहे हो कि 5 मिनट के टेस्ट के लिए आपकी body में कैंसर का सबब बनता है, diabetes और बहुत से बीमारियां होती हैं। तो आपको डेड फूड या फिर जो खाना इंसानों के द्वारा बनाई गई हो, जंक फूड, ये खाना कभी नहीं खाना है। तो दूसरा आता है पुअर, वाटर पुअर, यानी ब्रेड, रोटी, ब्रेड, दाल, ये सब चीज़ें। ज़्यादातर कोशिश करें कि ऐसा खाना ना खाएं जिसमें पानी जो है वो, पानी का जो क्वांटिटी है वो कम है, तो हमें ऐसा खाना नहीं करना है। फिर आता है animal based food. Animal based food यानी मिल्क, जो भी खाना एनिमल से आता है वो खाना ना खाएं। एक तो यह है कि हज़म नहीं होते और ये हमारे सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह हैं और ये हमारे जिस्म के लिए बने ही नहीं हैं। अगर हम इन्हें खाएंगे तो हमें बहुत से बीमारी होंगे और बहुत से टॉक्सिन्स होंगे। तो अब आता है कि हमें खाना क्या है जिन चीज़ों को खाकर हमारे body में टॉक्सिन्स पैदा नहीं होते। लिविंग फूड यानी वो खाना जिसमें ज़िंदगी है वो खाना खाएं। फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ऐसा खाना खाएं। फिर आता है प्लांट बेस्ड फूड यानी ऐसा खाना जो पेड़ पौधों से आता हो, जैसा कि कोकोनट, सारे फ्रूट्स, सारे वेजिटेबल्स, ये चीज़ें। फिर आता है वाटर रिच फूड यानी वाटरमेलन, ऐसा खाना खाएं जिसमें पानी का जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा हो, जिसे खाकर आपकी body एनर्जी एनर्जेटिक रहे और आपकी body में कोई प्रॉब्लम ना रहे। यानी इन्हें खाकर हमारा body जो है वो हेल्थी रहेगा और हमें कभी कभी हम बीमार नहीं होंगे अगर ये सब खाना खाएंगे। अब हम जाते हैं डाइट प्लान की तरफ। हमें एक चीज़ याद रखना है कि तब हम चाहते हैं कि हमें अपने body को डिटॉक्स करना है तो हमें कम से कम एक हफ्ते का जूस फास्ट ज़रूर करना है जिससे हमारा body डिटॉक्स हो। एक हफ्ते के जूस फास्ट करने के बाद हम जाते हैं अपने डाइट प्लान की तरफ। जब आप सुबह उठते हो तो आपको एक गिलास फ्रेश जूस लेना है। ऐश जूस डिटॉक्सिफिकेशन का बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। अगर आपके पास ऐश जूस नहीं है तो कोई बात नहीं, आप किसी भी फ्रूट का जूस ले सकते हो। फिर आता है हमारा ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में आप सूप ले सकते हो, सैलेड ले सकते हो, फ्रेश स्मूदी बनाकर खा सकते हो। याद रखें कि ब्रेकफास्ट बहुत लाइट होना चाहिए जिसे खाकर आप बहुत लाइट फील करें। तो अब आता है हमारा लंच का टाइम। लंच में एक रोटी ले सकते, अगर आप एक रोटी खाते हो तो आपको दो कटोरी सब्जियां खानी। सब्जी जो है उसे ज़्यादातर खाना है, जितना आप ज़्यादा सब्जी खाएंगे उतना आप हेल्थी रहेंगे।
तो फिर आता है हमारा डिनर। डिनर आपको बहुत लाइट करना है और छः बजे में करना है। डिनर में अगर आप डिनर में आप सूप ले सकते हो, सैलड ले सकते हो, आपके पास डिनर में बहुत से ऑप्शन हैं। वो खाना खाएं जिसे खाकर आप फ्रेश फील करें और लाइट फील करें। यहाँ आप देख सकते हो कि आप अगर इतना लाइट खाना खाएंगे तो आपको दिन में नींद, रात में नींद बहुत अच्छे तरीके से आएगा और आप फ्रेश और एनर्जेटिक रहेंगे। इस डाइट को फॉलो करके, जो मैंने बताया इन चीज़ों को फॉलो करके अगर आप एक अपने body को डिटॉक्स करने के बाद ये डाइट लें तो आप कभी भी बीमार नहीं रहेंगे। आपकी body जो है वो हर वक्त एनर्जेटिक रहेगा। अगर आप चाहते हो कि आप हेल्थी रहें या फिर फुल एनर्जेटिक रहें तो आप ज़रूर अपने body को डिटॉक्स करें। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।